Guys, pathar ke phool एक इम्पॉर्टेंट spice है एक इंडियन किचन के अंदर, और कई लोग हैं जिनको मालूम नहीं कि pathar ke phool एक spice है। इसे दगड़ फूल भी कहते हैं पंजाबी में, I think Marathi में भी शायद दगड़ फूल बोलते हैं। इसे kalpasi बोलते हैं तमिल में, और महाराष्ट्रियन क्यूजीन में, इनफैक्ट लखनऊ की क्यूजीन में, हैदराबाद की क्यूजीन में, डाउन साउथ की क्यूजीन में, अलग अलग जगहों पर इसका इस्तेमाल होता है। और ये जो spice है ये एक तरीके का एक living organism है, इसे lichen बोलते हैं, lichen फैमिली से होता है। And let me show it to you. ये आपको पत्थरों पर मिलता है, पेड़ों पर मिलता है। And when you look closely यहाँ पर, तो आपको ये जो दिखेगा ना, ये पतला पतला फ्लेक, ये लकड़ी जो है बाक है, पेड़ की बाक, इसके ऊपर ये उगता है, ये इस तरीके से। And if I pull it out, ये right, I pull out another one, ये, और जब ये आप देखेंगे, you see this, ये है pathar ke phool, इसे pathar ke phool बोलते हैं, kalpasi भी बोलते हैं। Now basically होता क्या है कि ये एक lichen फैमिली है। lichen मॉस नहीं होती, lichen फंगस नहीं होती, एक तरीके का living organism होता है। ये पत्थरों के ऊपर, लकड़ी के ऊपर, समुंदर के किनारे से लेके माउंटेन तक ये खुद ब खुद ग्रो करता है। फोटोसिंथेसिस यानी सूरज की रोशनी, जिस तरीके से प्लांट्स सूरज की रोशनी से खाना बनाते हैं और उगते हैं, ठीक उसी तरीके से उगता है। इनफैक्ट ये बिल्कुल एक फ्लेक की तरह है, पतला पेपर जैसा लाइट होता है, और जैसे पेंट होता है, दीवार से पपड़ी उतर रही होती है, बिल्कुल वैसा ही होता है। और इसका जो टेस्ट होता है वो होता है वुडी, मतलब वुडी अर्दी फ्लेवर। बड़ा मुश्किल है डिस्क्राइब करना, लेकिन अगर आप घर पर कोई भी garam masala बाहर पैकेट वाला किसी ब्रांड का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसमें अगर उल्टा कर पढ़ेंगे दगड़ फूल या pathar ke phool या kalpasi या stone flower ज़रूर मेंशन होगा। It's a very important spice. In fact Lucknow की क्यूजीन में जब गलौटी का कबाब का मसाला बनता है या nihari बनती है, उसमें ये जाता है। हैदराबाद के अंदर जब potli masala बनाते हैं उसमें भी ये जाता है। इनफैक्ट chettinad क्यूजीन में चिकन chettinad अगर आपने सुना होगा, one of the important spice यही है, kalpasi यानी पत्थर का फूल। और ये पेड़ों पर, अलग अलग पेड़ों पर होता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये uttarakhand में हूँ मैं, और ये पाइन ट्री है, ये पाइन ट्री के ऊपर उग रहा है, खुद ब खुद उगता है। और ये फोटोसिंथेसिस यानी कि सूरज की रोशनी से ये बनता है। मीट डिशेस के साथ बहुत अच्छा जाता है।
मीट डिशेस के साथ ये बहुत अच्छा जाता है। At the same time vegetarian dishes के अंदर भी बहुत बढ़िया है। इनफैक्ट महाराष्ट्र में वो bottle masala बनता है, उसके अंदर भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट spice है और यहाँ पर फ्रीली उग रहा है। Let me peel and show you some. इसको मैं निकाल रहा हूँ, उप्स गिर गया। ये यहाँ से, ये देखिए, ये मैं निकालता हूँ कैसे फ्लेक की तरह निकल रहा है ना। ये जो है इसको बेस्ट है कि आप थोड़ी देर सुखा दें धूप में, एक अच्छी धूप में 2-3 घंटे, क्योंकि ये पेपर लाइट होता है, ये बहुत जल्दी सूख जाएगा और इसके बाद आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। होता क्या है कि खाने के अंदर जो स्वाद लाना होता है, कभी कभार हम लोग जूझ रहे होते हैं यार क्या मसाला डाला था या क्या डालें। ये एक ऐसा spice है जो आप करीज़ के अंदर या फिर स्टर फ्राइज़ के अंदर डाल सकते हैं। वेजिटेरियन फूड में भी बहुत टेस्टी रहता है और मीट डिशेस, स्पेशली मीट के साथ बहुत टेस्टी जाता है। इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको इसे घी में छौंकना है, जैसे आप जीरा छौंकते हैं, खड़े मसाले छौंकते हैं, बिल्कुल वैसे ही थोड़ा सा डालना है। वैसे खुशबू इसकी कुछ नहीं है, जैसे घी में जाता है या तेल में जाता है बहुत अच्छी खुशबू छोड़ता है। एट the same time इसे सुखाकर इसका पाउडर बनाकर भी आप गरम मसाले की तरह इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। Very tasty. आज ही ऑनलाइन जाकर या अपने स्टोर पे जाकर pathar ke phool definitely order करें, डेफिनेटली इसको यूज़ करें, बहुत टेस्टी है।